दोस्तों, इससे पहले मैं वीडियो अपलोड किया था कि आयुष्मान कार्ड लिस्ट में अपना नाम कैसे चेक कर सकते हैं, तो जो अभी तक उसका वीडियो नहीं देखें तो आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से आप बड़े आसानी से चेक कर सकते हैं कि आपका आयुष्मान कार्ड लिस्ट में आपका नाम है या नहीं है। और अगर आपका नाम पाया जाता है, मिल जाता है, तो आप फिर अपना आयुष्मान कार्ड कैसे बना सकते हैं, बनाने के लिए हमें क्या-क्या करना होगा। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में आपको यही बताने वाला हूं कि अगर आयुष्मान कार्ड लिस्ट में आपका नाम है तो आप अपना आयुष्मान कार्ड कैसे बना सकते हैं, बनाने के लिए क्या-क्या प्रोसेस होने वाला है, बनाने के लिए हमें क्या-क्या डॉक्यूमेंट लगने वाला है। तो इस वीडियो में सारा कुछ लाइव प्रूफ दिखाने वाला हूँ कि आप अपना आयुष्मान कार्ड बड़े आसानी से कैसे बना सकते हैं। तो इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, अगर आपका आयुष्मान कार्ड लिस्ट में आपका नाम पाया जाता है तो आप एलिजिबल हैं आयुष्मान कार्ड बनाने के लिए। तो आयुष्मान कार्ड बनाने के लिए आपको आपका डॉक्यूमेंट लगने वाला है। तो आपका डॉक्यूमेंट क्या लगने वाला है, तो आपको आधार कार्ड लगने वाला है और आपका राशन कार्ड में आपका नाम होना चाहिए। अगर राशन कार्ड में आपका नाम नहीं रहेगा तो आप आयुष्मान कार्ड नहीं बनवा सकते हैं। आपका राशन कार्ड में आपका नाम होना चाहिए। तो ये दो डॉक्यूमेंट आपको लेकर जाना है। तो आपको कहाँ पर लेकर जाना है, तो ये दो डॉक्यूमेंट यानी कि आधार कार्ड और राशन कार्ड लेकर जाना है। और आपको ये दोनों चीज़ आपको सीएससी सेंटर लेकर जाना होगा या फिर जन सेवा केंद्र आपको जाना होगा। वहाँ पर जाने के बाद वहाँ से आप अपना आयुष्मान कार्ड को बनवा सकते हैं, क्योंकि ये सीएससी आईडी वाले लोग ही बना सकते हैं, आम आदमी हम लोग जैसे नहीं बना सकते हैं। ये पर्सनली सरकार अपने कर्मचारियों को दिया है। अगर आप सोचते हैं कि हम खुद से बना सकते हैं मोबाइल से, कंप्यूटर से, तो ये असंभव है, ये आप नहीं बना सकते हैं। और अगर आपके पास भी सीएससी आईडी है तो आप खुद से ही अप्लाई कर सकते हैं। तो ये दो डॉक्यूमेंट्स आपको सीएससी सेंटर जाना होगा। वहाँ पर जाने के बाद आपको दोनों चीज़ चेक किया जाएगा। चेक करने के बाद आपका सारा कुछ सही पाया जाएगा और लिस्ट में फिर वहाँ पर आपका नाम देखेगा। तो अगर आपका नाम मिल जाएगा तो वहाँ से आपको फिर आपका बनाया जाएगा। और वहाँ पर बनाने का आपका प्रोसेस क्या-क्या होने वाला है, तो यहाँ वहाँ पर आपका आधार कार्ड और आपका राशन कार्ड का वहाँ पर जेरोक्स लिया जाता है। जेरोक्स करने के बाद फिर आपको वहाँ पर सारा डिटेल्स फिल किया जाता है। फिल्स करने के बाद लास्ट में आपका प्रोसेस होता है कि आपको अपना फिंगर देना होता है, ताकि ये पता चल जाएगा कि ये आप ही का है और आप ही का नाम यहाँ पर शो कर रहा है। तो आपका फिंगर लिया जाता है। फिंगर लेने के बाद वहाँ पर सबमिट किया जाता है। सबमिट करने के बाद एक सप्ताह के अंदर आपका आयुष्मान कार्ड बन जाता है। और बनने के बाद फिर आपको जाना होगा जिस शॉप में आप बनवाए हैं उसी शॉप में आपको जाना होगा। और जाने के बाद वहाँ पर कुछ पैसे लिया जाएगा, उस वहाँ पर आपको पैसे देना है। पैसा देने के बाद फिर आपका आयुष्मान कार्ड बनकर तैयार हो जाएगा और दुकानदार आपका आयुष्मान कार्ड आपके हाथ में थमा देगा। तो दोस्तों, आयुष्मान कार्ड बनाने का यही प्रोसेस है। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो काफ़ी पसंद आया होगा और पसंद आए तो लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। चैनल पर पहली बार तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और बेल आइकन को ऑल कर लीजिएगा, क्योंकि ऐसे हमारे चैनल पर वीडियो मिलती रहती है। तो चलिए दोस्तों, फिर हम इसे नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं।